हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर किसी को भी खून की कमी हो या नर्व पेन हो रखा हो या हड्डियों में दर्द हो या कमजोरी हो या वज़न कम हो या भूख नहीं लगता या थकान हो, तो ये सब कब शो होता है किसी को भी जब उसके बॉडी के अंदर विटामिन बी की कमी हो। अब ये विटामिन बी की कमी होने की वजह से ये सारा प्रॉब्लम आपको शो हो रहा है। तो इसी के लिए मैं लेके आया हूँ विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के सिरप्स, जिसमें ये तीनों का ही बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जिसमें Polybion का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। Polybion lc हो गया, यहाँ पे बीकोसिल देख सकते हो और b complex syrup, ये तीन का बहुत ज़्यादा आज के टाइम पे यूज़ किया जाता है। तो हम पहले इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करेंगे और फ़ायदे के बारे में बात करेंगे, उसके बाद डोज हो गया, साइड इफेक्ट हो गया, इंटरेक्शन हो गया, प्रिकॉशंस हो गया, सब कुछ कवर करेंगे इस वीडियो में। तो एक बार इस वीडियो को जरूर पूरा देखिएगा। मेरा नाम हुसैन है, स्वागत है आपका हमारे चैनल pharma lectures में। वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखो ना, तो लिखा है बी कॉम्प्लेक्स। अब बी कॉम्प्लेक्स में ना विटामिन जो बी होता है ना, ये बी एक अकेला नहीं होता, इसके अंदर आता है B one, B two, B three, B five, B six, B nine, B twelve. और बाकी जो विटामिन ए है वो एक अकेला होता है, विटामिन सी अकेला होता है, विटामिन ई अकेला, विटामिन के अकेला, वो अकेले होता है। बट ये जो विटामिन बी होता है ना, इसके अंदर बहुत सारे आते हैं, इसीलिए बोला जाता है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। मतलब इसके अंदर जो है B one, B two, B three ये सब आ जाए। तो एक एक करके अब हम बात करते हैं तीनों के ही अंदर। तो तीनों के अंदर जो है बी कॉम्प्लेक्स है, यानी सबसे पहले विटामिन बी वन है। अब बी वन को हम कहते हैं थायमिन, और ये काम करता है हमारे जो मसल्स है ना, ये कमज़ोर मसल्स को मजबूत करता है। इसके अलावा जो आपका वजन कम हो गया है तो उसको जो है वो रिकवर करता है या फिर बढ़ाता है वजन को। उसके अलावा जो है विटामिन बी टू देखने को मिल जाएगा, जिसको हम रिबोफ्लेविन कहते हैं। रिबोफ्लेविन जो कि आपका एपेटाइट है ना, उसको ठीक करता है। मतलब हम हमारा अगर एपेटाइट ठीक नहीं होगा तो हमें भूख नहीं लगेगा, तो हम खाना नहीं खाते हैं उतना। बट अगर आपका एपेटाइट जो है वो सही हो जाएगा तो आपको भूख लगने लगेगी, फिर आप खाना भी खाओगे तो, और आपका लिवर भी ठीक करता है। बात करते हैं नेक्स्ट जो है विटामिन बी थ्री, जिसको हम निकोटिनामाइड और नियासिनामाइड दोनों ही कहते हैं। तो ये क्या काम करता है, तो बॉडी के अंदर जो सर्कुलेशन है उसको ठीक करता है, जो कोलेस्ट्रॉल है ना उसको प्रोडक्शन करता है। बट जो बैड कोलेस्ट्रॉल हम कहते हैं, जिसको एलडीएल कहते हैं ना, उसको घटाने का काम करता है। गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ावा दो और बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करो, ये इसका काम है विटामिन बी थ्री का। अब बात करें नेक्स्ट जो है वो विटामिन बी फाइव है, जिसको हम कहते हैं कैल्शियम पेंटोथेनिक। अब इसका काम है कि जो आपका नर्व पेन हो रखा है ना, देखो एक जो नसें होती हैं हमारे खून को पहुंचाती है पूरे बॉडी में, एक जो दूसरा नर्व्स होते हैं जो जिनका काम होता है कि अगर हम ऐसे टच करेंगे ना तो ये मैसेज जो है वो ब्रेन तक जाता है। तो वो नर्व डैमेज होने की वजह से ना बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो उसी नर्व पेन को ठीक करवाता है ये। इसके अलावा जो जॉइंट्स पेन है, ये ये जॉइंट हो गया, लेग्स के जॉइंट्स हो गए, तो ये जॉइंट पेन जो है उसको भी ठीक करता है। उसके अलावा जो आपको थकान हो रखा हो या फिर आर बी सीज कम हो रखे हैं, यानी अनीमिया वाला सिचुएशन, खून की कमी है शरीर में, तो आर, आर बी सीज को बनाएंगे, रेड ब्लड सेल्स को, ताकि आपका खून की कमी पूरा हो और अनीमिया जो हो रखा है वो ट्रीट हो कर पाए। नेक्स्ट हम बात करें तो विटामिन बी सिक्स, बी सिक्स को भी हम लोग क्या बोलते हैं, पायरिडॉक्सिन। पायरिडॉक्सिन अगेन अगर आपके बॉडी के अंदर अनीमिया हो रखा है, खून की कमी है, तो आर बी सीज को फॉर्म करवाएगा। इसके अलावा जो आपको कमजोरी है ना उसको दूर करेगा, बॉडी के अंदर डीएनए आरएनए बनवाएगा, और डीएनए आरएनए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, जो आपका सेल का फंक्शंस है और जो उसका स्ट्रक्चर है और एक तरह से इंफॉर्मेशन को स्टोर रखने का काम करते हैं। तो डीएनए आरएनए को फॉर्म करते रहे। उसके अलावा जो आपका ब्रेन है, नर्वस सिस्टम है, वो अच्छा काम करें, बेटर काम करें, तो इसके लिए पायरिडॉक्सिन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि तीनों में ही देखने को मिलेगा। और ये सभी जितना भी मैं बता रहा हूँ। इसके अलावा बी ट्वेल्व जिसको कोबालामिन कहते हैं, और आपको थकान है, वजन कम हो रखा हो, माउथ अल्सर्स, और इसके अलावा जो है अनीमिया, तो उसमें भी ये काम करता है आरबीसीज को प्रोडक्शन करवा करके। तो ये सब हो गए विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के। अब हम बात करते हैं इसके अंदर लाइसिन देखने को मिलेगा और Polybion के अंदर भी लाइसिन देखने को मिलेगा। मैं आपको पास से दिखा देता हूँ, देख सकते हो आप। तो ये जो लाइसिन है ना, इसका काम समझते हैं। तो लाइसिन का पहला काम होता है कि प्रॉपर शरीर को ग्रोथ प्रोवाइड करवाओ, जो आपका शरीर है उसका अच्छा विकास प्रोवाइड करवाओ। उसके अलावा बॉडी के अंदर कार्निटीन को फॉर्म करें। कार्निटीन ना एक ऐसा न्यूट्रिएंट होता है जो रिस्पॉन्सिबल होता है बॉडी के अंदर फैटी, जो फैटी एसिड्स होते हैं उनको कन्वर्ट कर देता है। अब कन्वर्ट किस में करेगा, तो ये कन्वर्ट कर देता है गुड कोलेस्ट्रॉल, जिसकी वजह से जो हमारा बैड कोलेस्ट्रॉल है ना उसको घटा दे और फैटी एसिड को ब्रेक डाउन करे, उसको कन्वर्ट करे एनर्जी फॉर्म में। तो फैटी एसिड से क्या मिल गया आपको, एनर्जी मिल गया, और जो कोलेस्ट्रॉल है वो बैड कोलेस्ट्रॉल को घटा दे और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ावा दे। तो ये दो काम मेनली जो बड़े काम है वो इस लाइसिन का काम है। इसके अलावा जो है इसके अंदर आपको विटामिन सी देखने को मिलेगा। अब ये जो विटामिन सी यहाँ पे आप देख रहे हो, इसका काम है, इसका नाम पहले ये है कि एस्कॉर्बिक एसिड इसको कहते हैं, और बॉडी जो हमारा शरीर है ना इसके अंदर फ्री रेडिकल्स फॉर्म नहीं होने देता था। फ्री रेडिकल्स फॉर्म हो तो उसको एलिमिनेट करता है, हटा देता है, जिसकी वजह से आपका स्किन हेल्थी रहे और इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग प्रोवाइड करवाता है ताकि कोई बीमारी ना हो। तो ये इन सब के बारे में हो गया। प्राइस के बारे में बात करें तो आपको जो यहाँ पे बी कॉम्प्लेक्स है ये आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो वन सेवेंटी रुपीज़ में। जो Polybion है इसका अगर यहाँ पे हम प्राइस के बारे में बात करें तो आप देख सकते हो वन ट्वेंटी फाइव में ये देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे जो बीकोसोल का है ये आपको फोर्टी रुपीज़ में देखने को मिल जाएगा, फोर्टी के समथिंग में है। तो ये हो गया इन तीनों के बारे में। Forty eight.
अब हम बात कर लेते हैं क्या है डोज। तो डोज जो है वो बच्चे भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि पाँच छः साल के बच्चे जो हैं, बट वो डॉक्टर की सलाह से ही आप इनका यूज़ करो। तो बच्चों के लिए वही ढाई फाइव ढाई से पाँच एम एल तक होता है। वो उसके साइज़ और उसके वेट देख करके पता करते हैं कि कितना उसका सरफेस एरिया है और कितना ज़्यादा एज है, तो वो डॉक्टर बताएंगे, उसके अकॉर्डिंग चलता है उनका डोज। लेकिन जो एक एडल्ट डोज होता है तो वो होता है five to ten M L M ten M L तक ले सकते हो। ज़्यादा बड़े हो तो टेन एम एल ले लो, अदरवाइज़ वही अठारह से उन्नीस में फाइव एम एल आप यूज़ कर सकते हो दो टाइम, एक दिन में दो बार इसका यूज़ किया जाता है। तो ये हो गया इन तीनों के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं क्या साइड इफेक्ट देखने को मिलता है। तो नॉर्मली किसी भी मेडिसिन का जो है ना, नोजिया, वॉमिटिंग और हेडेक हो गया, स्टमक अपसेट हो गया, थकान हो गया, ये जो बेसिक जो साइड इफेक्ट होता है ना वही इसमें भी देखने को मिलेगा। और ये ओवरडोज की वजह से होता है कि ज़्यादा आपने जो आपके बॉडी के डिमांड थी फाइव एम एल पीने की, आप टेन एम एल पी गए, या फिर टेन एम एल की रिक्वायरमेंट थी, आप ज़्यादा उससे इसको कंज्यूम कर रहे हो, तब आपको ये सब साइड इफेक्ट देखने को मिलता है। और वैसे कोई इसका हार्मफुल साइड इफेक्ट नहीं है कि ज़्यादा डेंजरस हो। अब हम बात करते हैं प्रिकॉशंस। तो ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन हो गई या फिर प्रेग्नेंट वुमेन हो गई और किडनी लीवर पेशेंट्स हैं, तो ये सब डॉक्टर की सलाह से ही इनका यूज़ करें। इसके अलावा जो है इंट्रैक्शन की अगर हम बात करें तो आप एंटीबायोटिक्स का यूज़ नहीं कर सकते हो। अगर आप दौरे की दवाई खा रहे हो तो जो दौरे की दवाई है वो इसके साथ नहीं खा सकते हो, ना ही एंटीबायोटिक ना ही दौरे की दवाई, अदरवाइज इंट्रैक्शन कॉज करेंगे और हार्मफुल रिएक्शंस होगा बॉडी में, जो कि डेंजरस साइड इफेक्ट कॉज कर सकते हैं। तो ये कुछ बातें थी जिसको आपको ध्यान में रखना है जब आप इन सिरप्स का यूज़ कर रहे हो। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। ऐसे वीडियो हमारे चैनल पे आते रहता है, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। इसके अलावा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और कोई भी टॉपिक पे, कोई भी मेडिसिन पे आपको वीडियो बनवाना हो तो कमेंट कर सकते हो नीचे कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।